मुझे सब्जेट दिया गया कि तिलंगाना राज्ज में किस प्रकार से वहां की सरकार दुआरा हिंदूों पर अतियाचार करती है हिंदू कारिक्रमों पर प्रतिबन लगाती है अगर कोई कारिक्रम लगाता है तो उनके उपर किस प्रकार से एफ़ार करके जेल भेजती है आ 2014 में एक नहीं सरकार का घटन हुआ TRS और उसका मुख्य मंत्री बना KCR 2014 से लेकर अब तक KCR की गौर्णमेंटम ने एक ही एक काम किया है वो है मुसल्मानों को खुश करना मज़िदों का निर्मान करना पुराने मज़िदों को फंड देना मदर्साओं को फंड देना मौलवियों को हर महिना सालेरी देना मौलवियों के शिश्व जो होते हैं उनके को हमारा जो टेक्स जो हिंदों का जो टेक्स जाता है तलंगाना सरकार को उसी टेक्स से मौलवियों को मज़िदों को और कबरस्तानों को भी फंड दिया जा रहा है जब से तलंगाना में नहीं सरकार बनी है इससे पहले एक सरकार थी जिसका मुख्यमंत्री वयस राश्चेकर रड़ी था उसने तलंगाना के हिंदों को आंदर पदेश वो समय पर ता तो धर्मान तरन के उपर उसका जादा फोकस रहता था उसके बाद में किरन कुमार रड़ी आए पिर तलंगाना अलग हुआ और तब से लेकर अभी तक हिंदों पर केवल ही केवल अत्याचार ही हुआ और मैं बताते हुए मुझे बड़ी खुशी होती है कि जब-जब हिंदों पर अत्याचार होता है हिंदु संगटित होता है और यह देखते हुए मुझे गर्व होता है जैसे कुछ ही दिन पहले यानि कुछ ही मेहने पहले एक मुनवर फारोकी का प्रोग्राम तेलंगाना राज्ज में जो तेलंगाना राज्ज का जो मुख्य मंत्रि उस बेटा है के टी यार बेटे ने उसका कारिक्रम लगाया बेटे को यह पता नहीं था कि मुनवर फारो की हिंदु देवी देवताओं पर किस प्रकार से गंदे शब्दों का उप्योग करता है उसने कारिकरम लगाया भूस सारे तिलंगाना राज्जी के हिंदुवादी संगटन ने हमने विरोध किया विरोध के बाद में जैसे कॉमपोडिशन जैसे मोहल पैदा हो गया तेलंगाना राज्जी में जैसे एगोईजम होता है न वैसा तेलंगाना राज्जी का जो मुख्यमन बेटा है उसने कहा कि मैंने तो इसका कारिकरम लगाया और कारिकरम को तो कोई रोक नहीं सकता क्योंकि सरकार उनके हाथ में है, पॉलिस उनके हाथ में है, जितने प्रैत्न हिंद्वाजी संगटों ने करना किया, उतना प्रैत्न किया है, शोचल मीडिया में, मीडिया में, प्रिंट मीडिया में, बहुत उसका विरुध हुआ, दुरुभागी देखिए, उसका कारिकरम हजार लोग थे वह भी सारे के सारे मुस्लिम और उसके प्रोटेक्शन के लिए छे से साथ हजार पोलीस कर्मी लगा दिये गए जहां पर उसका कारिकरम था हर रोट पर हर चोराहे पर पोलीस ही पोलीस एक आदमी के लिए कि IPS और कमिशनर जैसे बड़े-बड़े लोग रोट पर खड़े हुए हैं IPS रेंग के DCP's IPS रेंग के कमिशनर भी रोट पर खड़े रहे के उसका कारिकरम करवाए ठीक है कारिकरम तो हो गया है कारिकरम होने से पहले हमने एक वान किया था कि देखो भई जब तुम हमारे देव विडियोतों पर कोई बात नहीं कि लेकिन जाते जाते एक दो चार शब्दू उसने कहे उसके बाद में हमने भी एक छोटा एक कॉमेडी शो हमने किया था तो कॉमेडी शो ऐसा हो गया कि वो बहुत एगरिसू हो गया तो जितने जो मुले ते पुरे रोड पर आकर बैढ़ विरोध वा एक साइड हिंदू तो एक साइड ये चंगिरी टोपी वाले बहुत विरोध करें पोलिस की गाड़ियों को जला दिये जैसे एक दंगा जैसा मौहल पैदा किया तो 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 तुरंद सरकार ने मुझे अरेश किया कोट ले गए तो कोट में भी मुझे बहुत हिंदू एक साइड और मुसलिम एक साइड आदीवक ताइड । मेरे समर्तन में सारे हिंदो वखिल खड़े होगे सारे के सारे के सारे और दूसरे साइड, मुस्लिम्स जितने एडवेकेट से साड़े खड़े हो गए अब पुरा कोट में आजु बाजु महल तो बहुत खतरना हुआ के राजय सिंग को जेल बेजने वाले है और जो जेल मुझे बेजा जा रहा था वहां पर भी 144 सेक्शन लगा दिया गया और जो रोड मुझे ले जाए जाएगी जेल की रोड वहां पर भी पुरा पैक कर दिये पुरा पुलिस फोर्स लगा दिये बस राया सिंग जेल आने वाला स्कोलिंग चल रहे है टीवी पर तो अब मेजिस्टेट बोलता है कि हाँ अब हम आपको रिमैंड करेंगे तो हमारा कि विधायक ने क्या कहा विधायक ने किसी का नाम नहीं लिया हम भी थोड़ा पॉलिक सिक लिए भी अभी यह भी सिक लिए क्योंकि केसों पर केसों पर केस जादा हो गए तो बिना नाम लिए हमने सब कुछ कह दिया तो मेजिस्टेट को जब हमारे एडवेकेट सारे लोग ठहर कर आगुरुमेंट करने लगे कि भई अगर आप इनको रिमांड करोगे तो मिजिस्टेट साब आप भी जेल जाओगे यानि सुप्रिम कोट का एक कानून है बिना नोट इसके किसी विधायक को जेल नहीं बेजा जाता तो मिजिस्टेट रिडी था कि चलो आज एक विध निकालिये सुप्रिम कोट के निकाल के मिजिस्टेट के सामें रख दे के बहिए अगर आप इनको जेल भजोगे तो आप भी जेल जाओगे अब मेजिस्टेट धर्म संकट में फस गया कि क्या करे अगर अगर अंदर जाओ भी जोओंगा तो मैं भी जाओंगा इसके पीछे पीचे तो दुर्भा की देखिए जो मेजिस्टेट पांच बजे यानि पांच से गर पांच दस हो जाते तो मेजिस्टेट उठकर चले आता है घर मेरी लिए आड़ बे तक मेजिस्टेट बैठा हुआ है और उसके उठकर चंबर में जाकर सभी को बुलाता है कि देखो ने चक्किया भई भी जाना तो मुश्किल है क्या करें बहुँ चलो चोटा सा एक वान करके इनको छोड़ देते है तो चोटा सा एक पेपर में मुझे लिखा लिए कि नेक्स टैम में इस प्रकार का भाशन इस प्रकार का वीडियो ने बनाऊंगा तो हमारा एड़ बोले ल 300 पोलिस फोर्स मुझे त्यूंकि मेरो पर हमला करने की प्लानिंग थी इनकी क्योंकि कोट से मेरे घर आने में पूरा मुस्लिम से अरिया लगता है तो पूरी फोर्स लगा गर ला दिये अब जैसा घर आया तो शाम में फिर दंगा फैल गया कि राजा सिंग रिहा हो गया अ और हो मिनिस्टर है महमुद अली कान तिलंगा नाराज जी का इन सभी लोगों ने मीटिंग की कि अब हम क्या करें अगर इसको हम कल की तारिक में जेल नहीं वेस्ते है तो शेहर जेलेगा क्योंकि पुलिस फेल है सरकार फेल है तो तुरंड उनोंने चाहा के हाँ हमारे पास एक पावर है हम लोग गुणडा एक्ट दालेंगे जैसे आपके एरे में कुछ गुणडा एक्ट कहते है हमारे पास पीडि एक्ड कहते है वो एक्ट के तायद हम इसको अंदर भी जा सकते हैं तो तुरंद उने ने क्या का अब आविस्तारी के दिन तुरंद मुझे आए अरेश करें तो मैंने पूचा कि क्या प्लाने हैं कुछ पुलिस वाले होते हैं हमारे प्रेमी कि क्या प्लाने भई नहीं सर पीडी आक्ट किक वड़ा बँस बारह महिन है मेरी हीस्तिरी पता है किया पुछा इंस्पिटर को नहीं सर Luk न्हीं आया हूँ मैं तेन मेने गया वीटा में है फीर मेरा मन नहें म Seeing 2005 में 6 मेने के लिए चले गा में फिर फिर उसके बाद में कभी 45 दिन, कभी 40 दिन, कभी 15 दिन कंटिनुशन, बहुत कंटिनुशन यानि जब आंदर प्रदेश गौर्डेमेंट थी तब हम लोग कनवर्शन की खिलाव गवरक्षा करते थे, गवहत्या की खिलाव लड़े लड़ते थे, वह समय पर कहीं हो बार आना जाना रहा और इस बार 77 देज रहे, यानि विदायक बनने के बाद पाईली बार ज़रा जादा लंबा गया में अंदर 77 देज अंदर अराम करा मैं, यह लोग सोचे कि हम लोग डर जाएंगे, जेल जाएंगे तो डर जाएंगे लेकिन जेल में बहुत अराम करने को मुखा मिला मझे, यानि मैं कहता हूँ कि जेल मेरे लिए फार्म हाउज है और उसी तरह से हम लोग जेल में रहे जेल से बाहर आने के बाद में एक बहुत अच्छा माहूल क्रेडवा लोग सोचे कि भई विधायक है, शेर के बारे में सोचेंगे, खुर्ची के बारे में सोचेंगे क्यूंकि बीजेपी ने तो नेक्स डे सबस्पेंट कर दिया है, अब ये डर जाएंगे, कोई कारिकरम नहीं करेंगे और मेजिस्टेट का भी क्लियरली ये आदेश था, कि आप जेल से बहार आओगे, तो कोई रैली नहीं, कोई मीटिंग नहीं, कोई प्रेस्बिट नहीं और भविश्च में कोई सबा और कोई कॉमेंट आप नहीं करोगे तो बस एक पंदरा दिन हमने ग्याब दिया, उसके बाद में फिर शुरू हो गए नव औरेलिया, नव सबाएं महारास्टा में हो गई, नव एफायर भी वहा हो गई फिर 36 गाड़, फिर राहिसान, कोटा, कंटीनू, अभी तक एक और 45 केसा से और एक्स्ट्रा हो गए तो जेल से बहार आने के बाद में तलंगाना में हिंदूत का कारिकरने में थोड़ी दिक्कत आ गई क्योंकि कोई भी छोटा भी कारिकरम करते हैं तो पॉलिस तुरंथ आरगनेजर्स को और कारिकरम में आने वालों को नोटिस देना, नहीं सुनने पर एफायार करना जैसे हलाल गरंथ जो कि हिंदू जैंजागुरुत समीति के ततधान में तेलगू में उसका पब्लिकेशन था और पूरू आईएएस, आईपीएस आफिसर्स उस गरंथ को विमोर्चन के लिए कारिकरम में आने वाले थे दुरभागी देखिए अरड़ी मुझे समीति के अधिकारियों ने का के भाईया आप भी आईए तो मैंने कहा अगर में आउंगा तो आपका कारिकरम को परमिशन बिल्कुल नहीं मिलेगा क्योंकि राजा सिंग को एक आतंगवादी हिंदू आतंगवादी की रूप में पुलिस वाले माकर देखते है तो आप लोग करिए कारिकरम ठीके आखरी शन में कमिशनर ने परमिशन को कैंसल किया वो गरंथ को भी विमोर्चन होने नहीं दिया क्योंकि हालाल क्या है ये तेलंगाना की जनता को मालूम होने नहीं दिया हुआ कि सरकार नहीं है और आज भी देखिए अभी बकरीद है 29 या 28 की वो समय पर अभी से सरकार ने एक मीटिंग ली है दुर्भा की देखिए कि कोई भी गौरक्षक अगर गाये को रोखने के लिए रोड़ पर आएगा पहले उसको अरेश करके अंदर दालिया जाएगा पहले और जितने जो गौरक्षक है जितने जो हिंदवादी आर्गनिशन्स है उन्हों सब को नोटिस दिया जा रहा है उन सब को bond over किया जा रहा है कलेक्टर के पास ले जा कर उन सब को one किया जा रहा है कि अगर आप लोग गव रक्षा के नाम पर रोड पर आओगे तो तुम्हारी शीट हम खोलेंगे रोडी शीट और तुम्हारे पर F-wire करके कोई भी एक धारा आईसी लगाएंगे कि आप लोग तीन में तक बाहर नहीं आ सकोगे हम तुम्हें अंदर दाल दी जाएंगे इस प्रकार का एक यानि हिंदों पर जितना अत्याशार शायद तिलंगाना में हो रहा है बंगाल में हो रहा है केरला में हो रहा है, किसी राज्य में नहीं हो रहा है, ऐसा मैं समझता हूं, बहुत यत्यचार हो रहा है तेलंगाना में, साथी साथ, आने वाला जो समय है, हमारे हिंदूं के उपर, बहुत ही एक भेंकर समय आने वाला है, जैसे पिछले आदिवेशन में भी मैं कहा था, कि अगर हिंदू शोशल मीडिया के हद तक एकर साइमित हो जाएगा, तो कभी वो हिंदुराश के लिए कारे नहीं कर सकेगा, हमें एक जागुरुता पैदा करनी कि वो शकता है, अपने अपने राज्जी में, अपने अपने शेत्र में, अगर हम शोशल मीडिया के माद्यम से हिंदुत को जगाने का, अगर हम परत्न करेंगे तो हिंदु जागे का बार ओबर, लेकिन तुरन कुमा करन की निर्थ हो जाएगा, क्योंकि हमारे हिंदु हमें एक आदत है, जागो फिर सो जाओ, क्योंकि हिंदू को आने वाले कल का, वो पता नहीं हो उसको, कि क्या होने वाला है कल, अभी देखिये, नांदेर में गवरक्षा करने के लिए कारे करता रोट पर आ ए, तिलंगाना से नांदेर जा रहे थे, एक कारे करता को मार दिया गया, और छे कारे करता घायल है, राजिस्तान में सिर्फ शोशल मीडिया के माध्यम से नुपुन जी को सपोर्ट करा एक टेलर ने उसका गर्दन कार दिये अनेकों शेत्र में, अनेकों राज्यों में हिंदूओं के मडर्स हो रहे है टारगेट करके उनको मारा जा रहा है क्या हिंदू मरने के लिए पैदा हुआ है क्या मरने के लिए हम पैदा हुआ है क्या आज हम भारत में सौ करोड हिंदू है ऐसा हम कहते है तो सौ करोड हिंदूओं में क्या हम एक करोड हिंदू को क्या हम नहीं जगा सकते है क्या क्या और बाकी के जो नववद करोड जो हिंदू है क्या वो नपुन सक है क्या आज मैं पूछना चाहता हूँ अगर सो करोड हिंदू में अगर हम एक करोड हिंदू को भी एकटा करने में अगर हम कामियाब हो गए जैसे इस मंच के मादियम से भाई साब बता रहे थे कि अगर हिंदू एकटा होता है तो औरंगावाद का भी नाम संबाजी नगर हो जाता है अगर हिंदू एकटा होता है तो अगर भारत में हिंदूत को सुरक्षित रखना है भारत को अगर भारत में हिंदूत को अगर सुरशित रखना है जहाँ जहाँ पर भगवाधारी लोग बेटे हुए है योगी जी से प्रेणा लेने की अवशक्ता है के अगर हिंदू को मारा जाएगा गाए को काटा जाएगा मंदिर को तोड़ा जाएगा लग जिहाद करेगा तो उसका क्या हाल होगा यह प्रेणा लेने की आज अवशक्ता है नहीं तो ऐसे ही मारे जाएंगे मरते जाएंगे कारे करता डरते जाएंगे कारे करता जेल में जाते रहेंगे कारे करता आपको पता है जब मैं जेल में था तो तीन आतंगवादी मेरी प्रतिक्षा कर रहे थे कि कब राजा सिंग बहार आएगा और उन तीन आतंगवादियों में से एक आतंगवादी औरडी बंब लास्ट में 17 साल जेल काटे सो है 17 साल एक आतंगवादी जब टास्पोस पोलिस के ओपर उसने बंफेक दिया बंब लास्ट हुआ तो तीन पोलिस वाले मारे गये और उसमें एक आतंगवादी भी मारा गया bum planned करने वाला arrest होता है 17 साल जेल में रहता है 17 साल जेल में रहने के बाद में जब भार आता है फिर वो planning करता है पाकिस्तान से त्रीन hand grant लाता है वो RDS का बंदोबस करता है वो उसका plan होता है कि हमारे इस जो तेवार होते हैं हिंदु तवहरों पर ब्लाश करना है और राजा सिंग के ऊपर बम फेकना है जब वो लोग अरेस्ट हुए जब इंट्रकेशन हुआ तो दुर्भागी की बात है तेलंगाना की इस भी यानि होती है ना तो दुर्भागी है उनका स्टेट्मेंट बहार आने ने दिया कम से कम मुझे सूची तक नहीं किया गा के भाहिया यह तीन जो थे यह आपके लिए भी थे तो मुझे उसमें एक आफिसर वो मुझे आकर कहता है कि भाई साब यह जो तीन थे ना उसमें से एक जो बम था ना व में ऐसी भी सरकार है जिसको लोग मारें के लिए सुचते है कम से कम उस्विक्ति को बताया भी नहीं जाता कि भई थोड़ा सावदान रहो वो भी बताया नहीं जाता यह ते लंगाना की सरकार के यह कामा इस परकार से है मैं आप सबसे निविदन करना चाहता हूं आपको वो शक्ता है अगर हमारे भारत को पूरे विश्व को हिंदू राष्ट बनाना है पहले तो साधना और भगवान में लीन हो जाओ प्राथना करो क्योंकि हम जितनी साधना करेंगे जितना भगवान के चरनों में ध्यान करेंगे उतने हमें शक्ती मिलेगी और साथ में एक एक शाह वो नारी हो या एक एक नौजवान हो अगर कोई हमारे पर हमला करता है तो दस जनी को कम से कम हम मार सके अपने आपको बचा सके अपने महले को बचा सके आपको ये ट्रेनिंग अभी इसे लेने की अवश्रकता है क्योंकि हिंदू राष्ट बनेगा कोई रोक नहीं सकेगा क्योंकि आने वाले समय में यानी 2024 के बाद में भारत का हर वो हिंदू खड़ा होगा और हिंदू राष्ट के लिए आवाज उठाएगा जब हिंदू राष्ट की आवाज उठेगी तो ये मसनोचों के ये मुसलमान मुझ बैठेंगे ये लोग भी इनकी औरेडी योजना बना कर रखे कि अगर हिंदु राश की और अगर देश जाएगा अगर हिंदु जाएगा तो हमें क्या करना है बंगाल में जिस प्रकार से एक समय पहले दंगे फसाद हुए तो हिंदु को टार्गेट करके मारा गया था उसी प्रकार से उनोंने कुछ एरियस प्लान करके रखे कि कहां पर हिंदु की संक्या कम है कहां पर जो मीठे हिंदु होते ना मीठे हिंदु जिसे उनको एक थपड मारो गांदी जी मन जाते है ऐसे भी हिंदु कहां कहां पर रहते वो भी एरियस प्लान करके रखे उनोंने जिस दिन भी ये लोग उठेंगे न हिंदू भौत मारा जाएगा जब आप कुछ नहीं कर सकेंगे क्योंकि हम लोग कुम्मा करन की नीन सो रहे हमारा हिंदू समाज भी सो रहा है इसलिए आज उठने के वो शकता है जागने के वो शकता है और हर महले में सफोज अगर एक हजार जनी का अगर महला है वहाँ पर कम से कम एक सो जनी को ट्रेन कर दो लट हो जूडे हो कराटे हो अने को प्रकार की दिया अगर हम उनको सिका सकेंगे तो वो नौसो की रक्षा कर सकेंगे सिर्फ बचाओ की बात कर रहो में क्योंकि हम लोग किसी को मान नहीं सकते हैं उनका जैसा हम उनका ऐसा गले काट नहीं सकते हैं क्योंकि हम लोग सिर्फ सेल्फ डिफरेंस कर सकते हैं उनका वैसा हम नहीं सोच सकते हैं बचने के लिए ये बता रहूं मैं आपको क्योंकि सादू संथ कहते है कि राज सिंग आने वाला समय जो है बड़ा ही भयंकर है अपनी आपको बचाओ अपने परिवार को बचाओ मोहले को बचाओ जिस बस्ती मेरते उसको बचाओ नहीं तो ये जो है आत्तंगवादी का जो रूप लेकर बैटे है ये सर्वनाश कर दींगे क्योंकि अगर वो लोग हमारे पर हमला करेंगे तो हम अपने आपको कैसे बचाए इस विशे पर ध्यान दो और सभी मेरे भाई बुन्दों को जो साथ दिन से निरंतरन जो यहां बैटकर हिंदु राज के लिए मंधन जो कर रहे है मैं आप सब के चरणों को पडाम करता हूँ बस आखरी में यही निविदन करना चाहूंगा समय बहुत कम है हम रहे या ना रहे हमारा एक संकल्प रहना चाहिए हम आज हिंदु राज के लिए लड़ रहे है कल हमारे बच्चे हिंदु राज के लिए लड़े यह संकल्प होना चाहिए और हमारे अंदर का जो अहंकार है हर इंसान में कुछ ना कुछ अहंकार कही ना कही चुपा होता है के रार मैं हूँ I am doing Hindu one of no one will come I have taken информa Grind полnit to give ей I am so, I want to say to all just keep on grieving all such the huge Hindu organizations who say that the Better Mode and my father's father I want to say all those what do that? if anyone else does it, give them cheddar and do they not gli a favour जब मैं आ रहा था तो कुछ लोगों ने मुझे कहा कि राया सिंग आरेडी तुम सस्पेंड हो बहुत सारे लोग तुमसे नाराज है अगर तुम उस कारिकरम में जाओगे तो तुमें और परेशानी पाइदा होगी तो मैंने उनको कहा कि ये समेती से मैं कहीं वर्षों से जुड़ावा हूँ और सच-बुश में अगर कोई हिंदू राज के लिए कोई आर्गनेशन काम कर रहा है तो वो है हिंदू जन्जागूर्दी समेती जिसने मुझे ये मंच दिया जिसने मुझे बोलने की शक्ति पैदा की जिसने मुझे ये मंच दिया जिसने मुझे बोलना सिखाया जिसने मुझे बड़े-बड़े मंच दिये वो ये आर्गनेशन है तुम नहीं और उनको हाँ जोड़कर मैंने कहा कि आप भी हिन्दुत का काम कर रहे हो वो भी हिन्दुत का कारिक कर रहे हो अगर हम सब लोग अगर एक मुठ्टी बनेंगे तो कोई भी मुल्ला हिन्दुत के पुष्ऽित आँख उटा कर नहीं देख सकेगा यह जवाब देकर मैं आया है और ही राजनिती की बाद अरे हम तो लात मारते हैं इसी राजनिती को लात मारते हैं क्योंकि हमें एक हिंदुत के नाम पर कारे करते करते मरना है यह पॉलिटीशन क्या है? कितने दिन रही है चेर? कितने दिन? जब तक जनता खुश है आपकी छेर सलामत है जिस दिन जनता खुश नहीं आप पैदल तो हमें ये जनता को खुश करने के लिए मोरी नाले साफ करने के लिए हम इस धर्टी पे नहीं आए मेरे भाईो हम एक संकल्ब लेकर आये है के मेरे भारत को हिंदू रास्ट बनाएंगे मेरे भारत को इस बार राम नौमी के असर पर देखा होगा आपने राम नौमी के असर पर लाखो लोग लाखो कारे करता हर राज जिससे कारे करता है धराबाद पहुँचे और इस बार मुझे बहुत गर्व मैसुस हुआ, बहुत गर्व मैसुस हुआ, क्योंकि इस बार जिस रास्ते पे हम जाते हैं, उस रास्ते की मजिद नहीं, पूरे तिलंगाना की मजिदे पैक हो गई, पूरे तिलंगाना राज्य की, क्योंकि पूरे तिलंगाना राज्य से ए एक एक रहली बनाकर कारे करता आगे उस रहली में रॉम्नामी शोबयात्रा में ये होता है हिंदूत का संगटन डरोमत जीवन में आज नहीं तो कल तुम्हें मरना है जीओगे कितने साल जीओगे पचास साथ सतर असी नौश सो उसके बाद मरने ही है ना अरे यार इतियास अर लग्ये मरो ना इतियाज लिखो चैलेंग्स करो कि हम खड़े वे देश और धर्म के लिए मरने के लिए मेरे बच्चे को अठाने की बात कहीं थी मेरे बेटे को सतरा साल का मेरा लड़का है एक लड़की और तीन लड़के है मुझे बार बार फोन आ रहा है कि राम नौमी तक तेरे बेटे को उठा दिया जाएगा राम नौम इशोबय अता इस बर नहीं निकालने तो हम खत्म कर दिंगे मैंने राइटिंग में पोलिस को कम्लेंट दिया है नो इफायर नो इंक्वाईरी तो जहां पर सबसे बड़ी मजीत ते लंगा ना किये वहां पर मैंने कहा क करें न mêsक्ن से बेटा रोख अब बताएंगके क्वेशनर को डीजीपई को कि हम क्या है हम वह हिंदू है जो गुरुगोविन सिंग जी ने अपने बच्चों का बलिदान दे सकते तो हम क्या चीज है करें इसाओ करेगा ये मरेगा तो और दो है उसके पीछे वो भी हिंदुत का काम करेंगे ये भावना हम सब में होनी चाहिए ये भावना हम सब में हो चाहिए और फिर से एक बार रिक्विश्ट कर रहा हूं शोशल मीडिया में हम प्रचार कर सकते हैं लेकिन हिंदुत को कर जगाना है तो समय को रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं उस विशे पर विचार करें धन्यवाद जैसी आराम